Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे। My name is Neha Verma from Magnet Brains. So students, Magnet Brains एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मींस केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है, वो भी हंड्रेड परसेंट फ्री। यस स्टूडेंट्स, यहाँ से पढ़ाई करने का, यहाँ से वीडियो देखने का आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पढ़ाई। स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं कक्षा चार class 4 का हिंदी, और इसमें आज हम करेंगे अभ्यास कौन से पार्ट का? पार्ट पांच का। यस स्टूडेंट्स, पार्ट पांच कौन सा था हमारा? दोस्त की पोशाक। बड़ा ही मजेदार पाठ था। इसमें कौन से दो दोस्त थे, जल्दी से याद करके बताइए। नसीरुद्दीन और जमाल साहब, है ना। तो उन दोनों के बारे में उनकी दोस्ती का एक किस्सा इस पूरे पाठ में हमने देखा, ठीक है। अब उसका हम करेंगे आज अभ्यास। ओके स्टूडेंट्स, तो रेडी हैं आप सब लोग? चलिए करते हैं। यस, तो देखिए पहला हमारा जो प्रश्न है तुम्हारे सवाल, माने क्या है इसमें? कहानी के बारे में कोई पांच प्रश्न बनाकर नीचे दी गई जगह में लिखो, कॉपी में उनके उत्तर लिखो। माने आपको खुद प्रश्न बनाना है, ठीक है, और आपको उनके उत्तर भी देना है, राइट। चलो, तो हमारा पहला प्रश्न क्या होगा? नसीरुद्दीन किससे मिलकर बहुत खुश हुए, है ना। नसीरुद्दीन किससे मिलकर बहुत खुश हुए थे? कोई भी जवाब दे सकता है। नसीरुद्दीन अपने बहुत पुराने दोस्त जमाल साहब से मिलकर बहुत खुश हुए। तो किससे मिलकर नसीरुद्दीन बहुत खुश हुए थे? अपने बहुत पुराने दोस्त, और उनका नाम क्या था? जमाल साहब से मिलकर बहुत खुश हुए, ठीक है। तो ये हुआ हमारा पहला प्रश्न और उसका उत्तर, ठीक है। दूसरा देखो, जमाल साहब ने नसीरुद्दीन के साथ उनके मोहल्ले में घूमने से क्यों मना कर दिया, है ना। इसका उत्तर आप बता सकते हैं, क्यों मना कर दिया? क्योंकि उन्होंने मामूली पोशाक पहन रखी थी। क्या बोला नसीरुद्दीन ने उनसे? चलो मोहल्ले में घूम कर आते हैं। तो उन्होंने क्या बोला? नहीं नहीं, हम नहीं जाएंगे क्योंकि हमने बहुत ही मामूली पोशाक पहन रखी है, बहुत मामूली से कपड़े पहन रखे हैं, ठीक है। तो इस कारण वो मोहल्ले में घूमने से जाने से मना कर रहे थे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो दो प्रश्नों के उत्तर हो गए हमारे। चलो आगे देखें। यस, अब तीसरा प्रश्न क्या हो सकता है? यह सुनकर जमाल साहब पर तो मानो घड़ों पानी पड़ गया। क्या सुनकर घड़ों पानी पड़ गया था? अभी बताते हैं। क्या सुनकर जमाल साहब पर घड़ों पानी पड़ गया, ठीक है। घड़ों पानी पड़ गया, ये क्या एक मुहावरा है स्टूडेंट्स, है ना। इस का मतलब क्या होता है? घड़ों पानी पड़ गया, माने ऐसा लग रहा है किसी ने घड़ों से भरकर, घड़ा माने मटका, माने मटकों से भरकर पानी ऊपर डाल दिया। इसका मतलब होता है शर्मिंदा होना, माने किसी चीज के लिए बहुत शर्मिंदा होना, मतलब आपने कुछ गलत काम किया है और किसी ने आपको पकड़ लिया, जैसे मान लो आपने कोई चोरी कर ली और किसी ने आपको पकड़ लिया तो आप क्या होते हैं, बहुत शर्मिंदा होते हैं। तो घड़ों पानी पड़ गया मतलब शर्मिंदा होना। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये क्या है इसका उत्तर? जमाल साहब नसीरुद्दीन की अचकन पहनकर उनके मोहल्ले में घूमने निकले। तो जमाल साहब ने किसकी अचकन पहनी थी? नसीरुद्दीन की अचकन पहनी थी, है ना। फिर क्या हुआ, दोस्त को लेकर नसीरुद्दीन पड़ोसी के घर में गए। सबसे पहले वो कहाँ गए थे? पड़ोसी के घर में। पड़ोसी से उनका परिचय करवाते हुए नसीरुद्दीन ने कहा, इन्होंने जो अचकन पहन रखी है वह मेरी है। यह सुनकर जमाल साहब पर मानो घड़ों पानी पड़ गया। तो सबसे पहले नसीरुद्दीन कहाँ लेके गए जमाल साहब को? अपने पड़ोसी के घर में। और वहां जाकर उन्होंने क्या बताया कि अरे ये तो मेरे दोस्त हैं, लेकिन इन्होंने जो अचकन, जो कपड़े पहने हैं वो मेरे हैं। अब ये सुनते से ही जमाल साहब को क्या लगा, बहुत शर्मिंदा हुए वो। उन्हें लगा अरे बाप रे, ये क्यों बता रहा है ऐसा मेरे बारे में, और उन्हें बहुत ही शर्मिंदगी महसूस हुई। ठीक है, तो इस जो घड़ों पानी पड़ गया का जो मुहावरा है इसका मतलब होता है शर्मिंदा होना। राइट स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखिए चौथा जो हमारा प्रश्न है, नसीरुद्दीन ने किससे माफी मांगी? नसीरुद्दीन ने किससे माफी मांगी? नसीरुद्दीन ने अपने दोस्त जमाल साहब से माफी मांगी, क्योंकि जब उन्होंने ये बता दिया पड़ोसी के घर में कि इन्होंने तो मेरी पोशाक पहनी है, तो जमाल साहब तो बहुत गुस्सा हो गए। फिर नसीरुद्दीन ने उनसे माफी मांगी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, अब प्रश्न पांच क्या हो सकता है? क्या नसीरुद्दीन ने जानबूझकर गलती करी? माने वो दूसरों को जानबूझकर बता रहे थे कि ये मेरी पोशाक पहनी है इन्होंने? नहीं, नहीं बता रहे थे ना, नहीं नहीं। दरअसल वह कम बुद्धि वाला आदमी था। माने नसीरुद्दीन में थोड़ी सी बुद्धि, थोड़ी सी अक्ल कम थी। ठीक है, उसे इतनी समझ नहीं थी कि कहां पर कैसी बातें करनी चाहिए। माने उनको इतनी समझ नहीं थी कि किस जगह पर कैसी बातें करनी चाहिए। अब आप बताइए, क्या यदि आपको, आप अपने दोस्त को कोई चीज देंगे, मान लो आपने उसको अपना की पेंसिल दी है ना, तो आप क्या पूरी क्लास में बताओगे कि अरे ये मेरी पेंसिल है, मेरी पेंसिल है? नहीं बताओगे ना। ऐसे ही मतलब नसीरुद्दीन को थोड़ी अक्ल कम थी, उन्हें इस बात की अक्ल नहीं थी कि किस जगह पर कैसी बातें करनी चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़े।
यस, नसरुद्दीन और जमाल साहब बन ठन कर घूमने के लिए निकले। बन ठन कर माने तैयार होकर, बढ़िया अच्छे से तैयार होकर, ठीक है। तुम बन ठन कर कहाँ कहाँ जाते हो? माने आप बन ठन कर कहाँ जाते हैं? बन ठन कर मैं विवाह समारोह में, माने किसी के विवाह शादी ब्याह में, जन्मदिन समारोह में तथा मॉल में जाता हूँ या जाती हूँ, है ना। तो हम शादी ब्याह में जाते हैं, किसी के जन्मदिन पर जाते हैं या फिर मॉल में घूमने जाते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। बन ठन कर बढ़िया तैयार होकर, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। यस, तुम किस किस तरह से बनते ठनते हो? माने बनठन तो हम गए, माने तैयार हो गए, लेकिन हम कैसे तैयार होते हैं, कैसे बनते ठनते हैं, है ना। मैं नए कपड़े और जूते पहनकर बनता ठनता हूँ। क्या करते हैं हम? नए नए कपड़े पहनते हैं, नए नए जूते पहनते हैं और इस तरीके से हम तैयार हो जाते हैं, है ना स्टूडेंट्स। चलो आगे बढ़ते हैं। तीसरे मकान से बाहर निकलकर जमाल साहब ने नसीरुद्दीन से क्या कहा होगा? देखो वो तीन जगह गए। सबसे पहले तो वो पड़ोसी के घर गए, फिर वो हुसैन साहब के गए के घर गए, फिर वो एक और जगह घर घर गए, है ना। पहली जगह पे क्या बोला था नसीरुद्दीन ने कि ये जो पोशाक है ये मेरी है, ठीक है। दूसरे घर में जो हुसैन साहब के घर में क्या बोला, नहीं नहीं ये जो अचकन पहने है ये इन्हीं की है, ठीक है। और तीसरे में क्या बोला, तीसरे में ये बोला कि मुझे इस अचकन के बारे में बात करनी ही नहीं है, है ना। तो तीसरे घर से जब निकले होंगे तो जमाल साहब ने नसरुद्दीन से क्या कहा होगा, सोचो क्या कहा होगा। अब तो तीनों बातें हो गई। अब मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना है, मुझे वापस ले चलो। माने जमाल साहब का तो गुस्सा सातवें आसमान पर था, वो बहुत गुस्से में थे। उन्होंने क्या बोला होगा, मुझे तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाना, अब मुझे घर ले वापस ले चलो, है ना, यही कहा होगा। ये तो बोला नहीं होगा चलो एक और घर घूमने चलते हैं, है ना, क्योंकि वो बहुत गुस्से में थे और उन्होंने बोला अब मुझे वापस मेरे घर ले चलो, राइट। चलो आगे बढ़ते हैं। यस, जमाल साहब अपने मामूली से कपड़ों में घूमने क्यों नहीं जाना चाहते होंगे? जो जमाल साहब थे वो अपने मामूली से कपड़ों में क्यों नहीं घूमने जाना चाहते होंगे? देखो इसका उत्तर, शायद उनका ख्याल हो कि आदमी की हैसियत, उसकी आदमी की हैसियत की पहचान उसके कपड़ों से होती है। वो क्या सोच रहे होंगे कि आदमी की हैसियत माने कौन कितना पैसे वाला है, उसकी उतनी समझ किससे होती होगी, उसके कपड़ों से होती होगी, है ना। अगर वे मामूली से कपड़े पहनेंगे तो लोग समझेंगे कि वे मामूली और या साधारण आदमी हैं। ये किसकी समझ होगी? ये जमाल साहब की समझ होगी। वैसे स्टूडेंट्स ऐसा नहीं होता है ना।
कपड़े देखकर हम किसी की पहचान नहीं बता सकते। ठीक है स्टूडेंट्स, कपड़े इंसान का अपना शौक होता है, है ना, लेकिन उसकी पहचान नहीं। लेकिन यहाँ पे जमाल साहब, शायद उनकी सोच ये होगी कि कपड़ों से किसी की भी हैसियत नापी जाती है, इसलिए वो मामूली सी पोशाक में घूमने नहीं जाना चाहते थे। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, अब यहाँ देखिए, नसीरुद्दीन अपनी अचकन के बारे में हमेशा क्यों बताते होंगे? नसीरुद्दीन हमेशा अपनी अचकन के बारे में क्यों सबको बताते थे? क्योंकि बस हंसने हंसाने के लिए, क्योंकि वो जानबूझ के तो नहीं किसी को भी शर्मिंदा करना चाहते थे, सिर्फ हंसने हंसाने के लिए। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे प्रश्न देखते हैं। जमाल साहब और नसीरुद्दीन हुसैन साहब के घर से बाहर निकले। ठीक है, अब जब ये दोनों दोस्त हुसैन साहब के घर से बाहर निकले तो उन्होंने अपनी बेगम को नसीरुद्दीन और जमाल साहब से मुलाकात का किस्सा सुनाया। अब वो लोग तो उनके घर से चले गए, लेकिन घर में जब उन्होंने अपनी बेगम, माने उनकी जो बीवी थी, उनकी वाइफ थी, उन्हें उन दोनों का किस्सा सुनाया। उन दोनों के बीच में क्या बातचीत हुई होगी लिखकर बताओ। तो माने हुसैन साहब और उनकी बेगम के बारे में क्या बातचीत हुई होगी ये हमें लिखना है। ठीक है, तो हम ये अनुमान लगा सकते हैं स्टूडेंट्स, हमें पक्का नहीं मालूम कि क्या बातचीत हुई होगी। ठीक है, तो पहले बेगम, बेगम ने क्या पूछा होगा, कौन आया था? ठीक है, तो हुसैन साहब ने क्या बोला होगा, नसीरुद्दीन अपने दोस्त के साथ आया था। माने कौन आया था, नसीरुद्दीन अपने दोस्त के साथ आया था। फिर बेगम ने क्या बोला, दोस्त का नाम क्या था? तो हुसैन साहब ने क्या बोला, जमाल, वह उसका बहुत पुराना दोस्त था, है ना। तो ये तो परिचय हो गया दोस्त का। हुसैन साहब ने अपनी बेगम को ये सब बता दिया कि उसके दोस्त का नाम जमाल था। बेगम, तब क्या क्या बातें हुई, माने अब आपको परिचय तो पता चल गया, अब बेगम ने क्या पूछा होगा, तो क्या क्या बातें हुई। तो हुसैन साहब ने बोला, तुम तो जानती हो नसीरुद्दीन को क्या खूब इंसान है। माने नसीरुद्दीन को पूरे उनके मोहल्ले वाले जानते थे कि वे बड़े ही खुश मिजाज इंसान थे, बहुत खुश मिजाज बातें करते थे, लंबी लंबी बातें करते थे, है ना, और सबको हंसते हंसाते थे। तो बेगम ने बोला, इसका मतलब है उसने फिर कुछ मजेदार बात कही होगी। समझ गए आप, माने वो सबसे मजेदार बातें ही करते रहते थे। ठीक है, चलो, तो हुसैन साहब ने क्या बोला, हाँ हाँ तुमने ठीक अनुमान लगाया, माने तुमने ठीक पहचाना। नसीरुद्दीन अपने दोस्त जमाल का परिचय करते समय यह कह रहा था कि उन्होंने, माने जमाल ने जो अप, जमाल ने अपनी ही अचकन पहन रखी है। माने उन्होंने बता दिया कि उन्होंने क्या बोला नसीरुद्दीन ने कि जमाल ने अपनी ही अचकन, माने अपने ही अपने ही कपड़े पहन रखे हैं। अब बताओ, है ना।
तो बेगम ने क्या बोला? तब तो जमाल साहब जरूर नसीरुद्दीन का ही अचकन पहनकर घूमने निकले होंगे। तो बेगम समझ गई कि अब जब उन्होंने ये बोला कि उन्होंने अपनी ही अचकन पहनी है, तो बेगम समझ गई कि नहीं, अब तो अचकन जरूर नसीरुद्दीन की ही होगी। ठीक है, मतलब सोचिए उनके पूरे मोहल्ले वाले नसीरुद्दीन को कितने अच्छे से पहचानते थे, है ना स्टूडेंट्स। तो हुसैन ने क्या बोला? मुझे भी ऐसा ही लगता है। बेगम, तब तो जमाल साहब जरूर नाराज हुए होंगे। हुसैन, उनके चेहरे से तो ऐसा ही लग रहा था। तो बेगम ने क्या बोला? फिर तो जमाल साहब नाराज हो गए होंगे। तो हुसैन ने क्या बोला? उनके चेहरे से तो ऐसा ही लग रहा था। ठीक है, चलो अब ये तो हमने पढ़ा हुसैन साहब और उनकी बेगम के बीच में जो बातें हुई थी। ठीक है, आगे देखते हैं। घूमना फिरना। नसीरुद्दीन ने कहा चलो दोस्त मोहल्ले में घूम आए। जब नसीरुद्दीन अपने दोस्त से मिले वे उसे अपना मोहल्ला दिखाने के गल, दिखाने ले गए। जब तुम अपने दोस्त से मिलते हो तब क्या क्या करते हो? नसीरुद्दीन तो जमाल साहब को अपना मोहल्ला घुमाने ले गए। जब आप अपने दोस्त से मिलते हैं तो आप क्या क्या करते हैं स्टूडेंट्स? देखो, जब मैं अपने दोस्तों से मिलता हूं या मिलती हूं तो मैं भी आस पड़ोस में घूमने जाता हूं। हम भी अपने दोस्त के साथ आस पड़ोस घूमते हैं, ढेर सारी चीजें खरीदते हैं, दोस्तों के साथ मनपसंद चीजें खाते हैं, उनके साथ गपशप करते हैं, माने बहुत सारी बातें करते हैं, खूब हंसते हंसता खूब हंसते हंसाते हैं, कभी कभी उनके साथ खेलता भी हूँ। माने खूब घूमते फिरते हैं, हंसते हैं, खाते हैं, बहुत सारी गपशप करते हैं, है ना। तो ये प्रश्न भी आप अपने आप लिख सकते हैं। वैसे तो मैम ने आपको दिया है, आप अपने आप भी लिख सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, करके दिखाओ। अब आपको क्या करना है, ये आपको करना है, खुद करना है, ठीक है। नीचे कुछ वाक्य लिखे हैं, तुम्हें इनका अभिनय करना है, माने आपको वो करके दिखाना है, ठीक है। तुम चाहो तो कहानी में देख सकते हो कि इन कामों का जिक्र कहाँ आया है। मैंने कुछ ऐसे ऐसे वाक्य दिए हैं, आपको क्या करना है, उसकी एक्टिंग करनी है, अभिनय करना है। आप घर में करो, दोस्तों के सामने करो, अपनी क्लास में करो, ठीक है। पहला वाक्य है बन ठन कर घूमने के लिए निकलना। मतलब जब आप तैयार होकर घूमने के लिए निकलते हो तो कैसे निकलते हो, ठीक है। घड़ों पानी पड़ना मतलब शर्मिंदा होना, इसका आपको एक्टिंग करनी है। मुंह बनाकर शिकायत करना, जैसे मान लो आपके दोस्त ने आपको मार दिया, आपको कुछ गलत कह दिया, तो आप मुंह बनाकर कैसे अपनी मैम से कंप्लेन करोगे, या कैसे भाई ने मार दिया, कैसे अपनी मम्मी पापा को कंप्लेन करोगे। गर्मजोशी से स्वागत करना, कोई आपके घर में आया है और आप उसका स्वागत कैसे करोगे। नाराज होना, देखते ही रह जाना, मतलब कोई ऐसी चीज आपके सामने आई है जिसे आप देखते ही रह गए, ठीक है। तो इन वाक्यों का आपको अभिनय करना है अपने आप, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो आगे बढ़ते हैं।
यस, <clears throat> नसीरुद्दीन की बात सुनकर जमाल साहब पर तो मानो घड़ों पानी पड़ गया। ये वाक्य है, हम ऑलरेडी देख चुके हैं। घड़ों पानी पड़ना एक मुहावरा है। ठीक है स्टूडेंट्स, इसका क्या मतलब हो सकता है पता लगाओ। ये मैडम ने आपको अभी बता दिया। तुम इसका मतलब पता करने के लिए अपने साथियों या बड़ों से बातचीत कर सकते हो या शब्दकोश देख सकते हो। तो मैडम ने आपको बता दिया, घड़ों पानी पड़ने का अर्थ होता है शर्मिंदा होना, माने बहुत शर्मिंदा होना। जैसे जब हम कोई गलती करते हैं और हमारी पोल खुल जाती है तो हमें बहुत दुख होता है, हम बहुत शर्मिंदा होते हैं। ठीक है, तो घड़ों पानी पड़ने का अर्थ होता है शर्मिंदा होना। ठीक है स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो, इन मुहावरों को सुनकर मन में एक चित्र सा बनता है। माने कुछ ऐसे मुहावरे हैं जिन्हें सुनकर हम इमेजिन करने लगते हैं, अपने मन में चित्र बनाने लगते हैं। ठीक है, तुम भी किन्हीं दो मुहावरों के बारे में चित्र बनाओ। तो आप भी किसी मुहावरे के बारे में अपने मन में सोच सकते हो। कुछ मुहावरे हम दे देते हैं, तुम चाहो तो इनमें से कोई पसंद कर सकते हो। चलो मैम आपको कुछ मुहावरे दे देती हैं। सिर मुंडते ही ओले पड़ना। सिर मुंडते ही ओले पड़ना मतलब क्या होता है? बहुत आप ऑलरेडी मुसीबत में हो और आपके ऊपर और मुसीबत आ गई, उसे कहेंगे सिर मुड़ते ही ओले पड़ना। ऊंट के मुंह में जीरा। ऊंट कितना बड़ा हो बड़ा होता है, जीरा कितना छोटा सा होता है। माने बहुत सारी जरूरत है लेकिन चीज आपके पास इतनी सी है। ठीक है, दिया तले अंधेरा, माने बहुत सारे आपके पास चीजें हैं लेकिन तो भी आप कुछ नहीं कर सकते। मान लो आपके घर में आपके पापा मम्मी सब शिक्षक शिक्षिकाएं हैं, लेकिन आप बिल्कुल पढ़ने में कमजोर हो, आपका पढ़ाई में मन ही नहीं लगता, तो इसे कहेंगे दिया तले अंधेरा। ईद का चांद माने कभी कभी दिखना। ठीक है, तो इन मुहावरों में से आप कोई भी मुहावरे लो और अपने मन में उनका चित्र बना के देखो, इमेजिन करके देखो। ओके स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं। नसीरुद्दीन एक भड़कीली अचकन निकल अचकन निकाल कर लाए। नसीरुद्दीन ने क्या कहा, अपने दोस्त के लिए वो एक भड़कीली सी चमकती हुई अचकन लेकर आए। भड़कीला शब्द बता रहा है अचकन कैसी थी। अब भड़कीला शब्द क्या बता रहा है कि अचकन कैसी थी, भड़कीली थी। ठीक है, कहानी में ऐसे ऐसे ही शब्द छांटो जो किसी के बारे में कुछ बताते हो, उन्हें छांटकर नीचे दी गई जगह में लिखो। देखो कौन सबसे ज्यादा शब्द ढूंढ पाता है। सो स्टूडेंट्स, ये बात हो रही है विशेषण की। विशेषण क्या होता है? किसी भी चीज की विशेषता बताना, उसे हम क्या बोलते हैं? विशेषण। जैसे भड़कीली अचकन, ठीक है, अचकन क्या है? एक संज्ञा है, ठीक है, नाउन है, संज्ञा है। तो जो भड़कीला क्या है, उसकी विशेषता बता रहा है कि अचकन कैसी है। मामूली अचकन, मामूली कपड़े, माने कपड़े कैसे हैं? मामूली। तो मामूली यहां पर विशेषता हो गई, विशेषण हो गया। ठीक है, तो पहला हो गया पुराना दोस्त, माने दोस्त कैसा है? पुराना। तो पुराना यहाँ पे क्या हो गया? दोस्त की विशेषता बता रहा है, विशेषण कि दोस्त कैसा है, पुराना है। ठीक है स्टूडेंट्स। और क्या था? मामूली कपड़े, तो हम लिख सकते हैं मामूली कपड़े। तो कपड़े कैसे थे? जमाल साहब क्या बोले? मेरे कपड़े तो मामूली हैं। ठीक है। उसके बाद भड़कीली अचकन, पुराना दोस्त, और बहुत सारे शब्द हैं जो आप पाठ में से ढूंढ सकते हो। समझ गए ना आप? मतलब जो संज्ञा की विशेषता बताता हो हम उसे कहते हैं विशेषण, माने किसी भी चीज के बारे में उसकी विशेषता बताना। ठीक है। जैसे जमाल साहब क्या, नसीरुद्दीन कैसे आदमी थे? मजेदार आदमी थे, है ना, क्योंकि वो मजे की बातें करते थे। तो हम लिख सकते हैं मजेदार बातें या मजेदार व्यक्ति। ठीक है, मजेदार आदमी। राइट स्टूडेंट्स। और भी बहुत सारे शब्द हैं, पुराना दोस्त, न, मतलब ऐसे ये आपके ऊपर, आपको समझ में आ गया कि विशेषण क्या होता है। जो संज्ञा की विशेषता बताते हैं उन्हें हम विशेषण कहते हैं। उदाहरण के तौर पर पुराना दोस्त, भड़कीली अचकन, मामूली कपड़े, मजेदार आदमी, है ना। तो ऐसे आप बहुत सारे शब्द ढूंढो पाठ में से और उन्हें आपको यहाँ लिखना है। ठीक है, ये आप अपने आप करो क्योंकि आप समझ गए हो कि क्या है ये। ये एक्चुअली में विशेषण है जो किसी भी चीज की विशेषता बताते हैं। राइट स्टूडेंट्स, चलो आगे बढ़ते हैं। यस, अब यहां देखिए, पड़ोस के घर में जाकर नसीरुद्दीन पड़ोसी से मिले। नसीरुद्दीन जमाल साहब को अपने मोहल्ले में मिलवाने के लिए ले गए, वो पड़ोसी के घर गए। तुम अपने पड़ोसी बच्चों के साथ बहुत से खेल खेलते होगे, सभी खेलते हैं, पर क्या तुम उनके परिवार के बारे में जानते हो, है ना। चलो दोस्तों के बारे में और जानकारी इकट्ठी करते हैं, यदि तुम चाहो तो उनसे ये बातें पूछ सकते हो। तो आप अपने दोस्त के घर जाकर ये जानकारियां पूछ सकते हो। घर में कुल कितने लोग हैं आप अपने दोस्त से पूछ सकते हो, उनके नाम क्या-क्या हैं, उनकी आयु क्या-क्या है, माने वो कितने बड़े हैं, वे क्या काम करते हैं, ऐसे कुछ प्रश्न पूछ के आप अपनी किताब में लिख सकते हो, उसकी सूची बना सकते हो। मेरे पड़ोस में ये रहता है, उनके घर में इतने लोग हैं, इतने बड़े हैं, इतने छोटे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। यस, अब देखो कुछ शब्द हैं, झूठा, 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 बोलने में एक जैसे सुनाई देते हैं। झूठा, झ झंडे वाला, और यहाँ क्या है, ज जूते वाला। ठीक है, तो झूठा, झूठा माने झूठ बोलना, ठीक है, और जूठा माने किसी का जूठा खाना खाना। ठीक है, दोनों सुनने में एक जैसे लगते हैं लेकिन दोनों का अर्थ अलग-अलग है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो क्या है, इन शब्दों को बोलकर देखो। हमने बोलकर देखा झूठा, जूठा, ठीक है। ये मिलती जुलती आवाज करते हैं दोनों शब्द, जरा सा अंतर भी शब्द का अर्थ बदल जाता है, लेकिन दोनों का अर्थ बिल्कुल अलग अलग है। ठीक है स्टूडेंट्स, नीचे इसी तरह के कुछ शब्दों के जोड़ दिए गए हैं, इन सब के अर्थ अलग अलग है, इन शब्दों का वाक्य में प्रयोग करो। तो नीचे कुछ शब्द दिए गए हैं, ये देखिए, जैसे घड़ा, गड़ा, सुनने में एक जैसा लगता है लेकिन दोनों का अर्थ अलग अलग है। घड़ा मतलब पानी का घड़ा, गड़ा मतलब कुछ भी चीज गढ़ना, कहानी गढ़ना, ठीक है, कुछ बातें गढ़ना, माने कुछ बातें बनाना, बुनना। घूम, झूम, घूम के आना, खुशी से झूम जाना। फन, फन, एक फन होता है मतलब आप में क्या क्वालिटी है, माने आप में बहुत अच्छा गाने का फन है, आप बहुत अच्छा नाचते हैं, ठीक है। दूसरा फन क्या होगा? सांप का फन, फन फैलाए बैठा है, ठीक है। सजा, सजा, सजा माने किसी को सजाना, सजा माने सजा मिलना, ठीक है। राज, राज, एक राज होता है राजा का राज करना और दूसरा राज होता है किसी की कोई ऐसी बिल्कुल राज की बात बताना, है ना। खोल, खोल, है ना, एक खोल होता है चलो इसकी पोल पट्टी खोलो, और दूसरी खोल क्या होता है, पानी खौल रहा है, गर्म हो रहा है, है ना। तो दोनों को जब हम बोलते हैं दोनों शब्दों को तो हमें लगता है कि एक जैसे हैं, लेकिन दोनों का अर्थ अलग अलग होता है। अब आपको इनका वाक्य में प्रयोग करना है, कैसे करेंगे देखिए। सबसे पहले घड़ा, पानी का घड़ा। आज मैंने मिट्टी का घड़ा खरीदा, आज मैंने मिट्टी का गड़ा घड़ा खरीदा। किसका घड़ा खरीदा? मिट्टी का, ठीक है। दूसरा गड़ा क्या होगा? कुम्हार ने मिट्टी के बर्तन गढ़े, माने कुम्हार, माने कुम्हार कौन होता है? मिट्टी के बर्तन बनाने वाला, तो उसने मिट्टी के बर्तन गढ़े माने बनाया। घूम, मैं अभी अभी घूम कर आया हूं, घूम के आना। झूम माने विशाल के जन्मदिन समारोह में सभी मस्ती में झूम रहे थे। सो स्टूडेंट्स, आपको वाक्य से उनका मतलब समझ में आ गया है ना, क्योंकि सुनने में एक जैसे शब्द लगते हैं लेकिन उनका अर्थ, उनका मतलब अलग अलग है, राइट स्टूडेंट्स। चलो, राज, भारत में अंग्रेजों का राज था। किसका राज था? अंग्रेजों का। दूसरा राज क्या होता है? राज, देखो नीचे बिंदी है, यह है राज और यह है राज, ज, वो है ज और यह है ज, ठीक है। कहो तो मैं उसके राज की बात बता दें, मतलब कहो तो मैं उसके राज की बात बता दें, माने बात बता दें, माने किसी की ऐसी बात, राज की बात जो किसी को नहीं पता हो, है ना। चलो, फन, मेरे दोस्त कार्टून बनाने के फन में माहिर है, माने मेरा जो दोस्त है, कुछ भी वाक्य बना सकते हो, मेरा दोस्त कहानी लिखने में बहुत ही माहिर है। फन माने कोई भी अच्छी बात होना, किसी चीज में माहिर होना, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो, दूसरा फन, सांप का फन देखो, ठीक है। सज, सजा, मेरा जन्मदिन, मेरे जन्मदिन के अवसर पर पूरा घर सजा था, पूरा घर को सजा दिया जन्मदिन पर। दूसरा क्या होगा? सजा, गलत करने वालों को सजा जरूर मिलनी चाहिए, ठीक है। खोल, वह खिड़की खोलकर छोड़ दिया, मतलब वह, मतलब उसने खिड़की खोलकर छोड़ दी, ठीक है। खोल, आग, आग पर पानी खौल रहा है, माने आग पर पानी खौल रहा है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये तो हमने अभ्यास किया। अब यहीं पर एक और नसीरुद्दीन हमें पता चल गया कि मजेदार व्यक्ति हुआ करते थे, है ना, बड़ी मजे की बातें करते थे। तो यहाँ पे एक छोटा सा कहेंगे किस्सा है उनकी मजेदार बातों का, जिसका नाम है नसीरुद्दीन का निशाना। माने निशाना करना, किसी भी चीज का तीर का निशाना या किसी भी चीज का निशाना लगाना, ठीक है। तो एक छोटा सा किस्सा है जो हम पढ़ेंगे और मजे, हम भी थोड़ा सा मजा ले लेंगे, है ना स्टूडेंट्स। चलो, एक दिन नसीरुद्दीन अपने दोस्त के साथ बैठे बतिया रहे थे, माने बतिया कर रहे थे, बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे। बात ही बात में उन्होंने गप मारना शुरू कर दिया। गप मारना माने बड़ी बड़ी बातें करना, बड़ी लंबी लंबी देना कि अरे मैं तो ये कर सकता हूं, मैं तो वो कर सकता हूं, माने वो गप मारने लगे। तीरंदाजी में मेरा मुकाबला कोई नहीं कर सकता। तीरंदाजी माने तीर करना, तीर से निशाना लगाना, उसे हम क्या बोलते हैं? तीरंदाजी। तो तीरंदाजी में मेरा मुकाबला कोई नहीं कर सकता। मैं धनुष कसता हूं, निशाना साधता हूं और तीर छोड़ता हूं। जब तब जब वो धनुष भी कस लेते हैं, निशाना भी लगा लेते हैं और फिर तीर छोड़ते हैं। तो उन्होंने कैसे करके बताई ये चीज? मैं धनुष कसता हूं, निशाना लगाता हूं, तीर छोड़ता हूं, शू ऊ ऊ, माने आवाजों के साथ वो गप मार रहे थे। तीर सीधे निशाने पर लगता है, ठीक है स्टूडेंट्स। फिर क्या हुआ, दोस्तों को विश्वास ही नहीं हुआ, क्योंकि सब जानते थे कि नसीरुद्दीन तो बड़े गप मारते हैं, बड़ी बड़ी बातें करते हैं शेख चिल्ली की तरह, ठीक है। उन्होंने नसीरुद्दीन की परीक्षा लेने का फैसला किया। एक दोस्त भागा भागा गया और तीर धनुष खरीद कर ले आया। अब दोस्तों ने सोचा आज तो नसीरुद्दीन की पोल हम खोल ही देंगे। एक दोस्त भाग कर गया और धनुष और तीर लेके आ गया। अब तो भैया क्या होना था, नसरुद्दीन को नसरुद्दीन को थामते हुए उसने कहा, ये लो तीर धनुष और अब साधो अपना निशान उस लक्ष्य पर। उन्होंने नसीरुद्दीन के हाथ में धनुष और तीर दे दिए और एक लक्ष्य बता दिया। बोला चलो अब साधो अपना निशाना लक्ष्य पर, देखते हैं कि तुम सच बोल रहे हो या झूठ। अब दोस्तों को तो भाई पता लगाना था, तो दोस्तों ने क्या बोला, चलो निशाना लगाओ, देखते हैं सच बोल रहे हो कि झूठ बोल रहे हो। नसीरुद्दीन तो फंस गए भैया, वो तो गप मार रहे थे, वो और कभी निशाना लगाए, वो तो अब फंस गए। उन्होंने धनुष अपने हाथ में उठाया, डोर खींची, निशाना साधा और छोड़ दिया तीर को। लेकिन भाई करना तो था, धनुष उठाया, तीर फंसाया और छोड़ दिया, शू करके तीर चला गया।
तीर निशाने पर नहीं लगा, बल्कि वह तो बीच में ही कहीं गिर गया। हा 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 हा, सभी दोस्त हंसने लगे। क्या यही तुम्हारा बेहतरीन निशाना था? अब क्या हुआ, निशाना तो निशान मतलब जो लक्ष्य था उस पर लगा ही नहीं। दोस्त जोर जोर के हंसने लगे, हा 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 हा, क्या यही तुम्हारा बेहतरीन निशाना था? फिर क्या हुआ? नहीं नहीं, हरगिज नहीं। नसीरुद्दीन ने क्या बोला? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, हरगिज नहीं, यह तो काजी का निशाना था। अब कुछ तो बोलना था, तो उन्होंने क्या बोला? यह तो काजी का निशाना था। काजी कौन होता है स्टूडेंट्स? काजी वो होता है जो आ, जो जैसे शादी करवाता है ना, जो शादी में बुलवाता है कि आपको निकाह मंजूर है, आपको शादी मंजूर है, तो वो जो काजी होता है वो होता है। तो उन्होंने क्या बोला कि ये तो काजी का निशाना था। मैंने ऐसे ही बोल दिया उन्होंने कि ये मेरा निशाना नहीं था भैया, ये तो काजी का निशाना था। मैं तो तुम्हें दिखा रहा था कि काजी कैसे निशाना लगाता है। इतना कहते हुए नसीरुद्दीन को <coughs> सॉरी इतना कहते हुए नसीरुद्दीन ने दोबारा धनुष उठाया, डोर खींची, निशाना साधा और तीर को छोड़ दिया। पहली बार तो उन्होंने क्या बोला, नहीं नहीं ये मेरा निशाना नहीं था, ये तो काजी का निशाना था। दूसरी बार फिर उन्होंने धनुष उठाया, फिर तीर लगाया, फिर निशाना छोड़ दिया। शू करके तीर छोड़ा नसीरुद्दीन ने। इस बार तीर पहले वाले तीर से थोड़ा आगे गिरा, पर निशाना फिर भी चूक गया, लेकिन इस बार भी निशाना नहीं लगा। दोस्तों ने कहा यह तो जरूर तुम्हारा ही निशाना होगा। दोस्त तो मजे ले रहे थे। दोस्तों ने क्या बोला, ये तो अब तुम्हारा ही निशाना होगा ना। तो नसीरुद्दीन क्या बोले, बिल्कुल नहीं, यह मेरा नहीं सेनापति का निशाना था। इस बार उन्होंने किसका नाम लिया, सेनापति का। पहले काजी का लिया, अब सेनापति का लिया। एक दोस्त ने ताना कसा। अब एक दोस्त ने थोड़ा मजाक उड़ाते हुए बोला, सूची में अब अगला कौन है? माने काजी हो गया, सेनापति हो गया, अब तुम तीसरी बार किसका नाम लेने वाले हो? इतना सुनते ही सबने जमकर ठहाका लगाया, माने सब जोर जोर के हंसने लगे। नसीरुद्दीन खामोश रहा, उसने चुपचाप एक और तीर उठाया। नसीरुद्दीन ने एक बार फिर तीर चलाया। अब वो बिल्कुल चुपचाप थे। उन्होंने फिर से धनुष उठाया, तीर चलाया। इस बार तीर ठीक निशाने पर लगा। इस बार क्या हुआ, तीर ठीक निशाने पर लग गया। सभी आश्चर्य से नसीरुद्दीन को देखने लगे। इससे पहले कि कोई कुछ और कह पाता, नसीरुद्दीन ने एक विजेता के अंदाज में कहा, देखा तुमने, यह था मेरा निशाना। अब क्या हुआ, निशाना लग गया तीसरी बार। तो नसीरुद्दीन ने क्या बोला, एक विजेता की तरह, क्योंकि वो जीत गए, उन्होंने करके दिखा दिया, तो उन्होंने क्या बोला, यह मेरा निशाना है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था किस्सा नसीरुद्दीन का निशाना। था ना मजेदार? तीर चलाना आता नहीं था, लेकिन गप मारी। अब गप मारी तो फंस गए, ठीक है, लेकिन उन्होंने कैसे अपनी बात को घुमा फिरा के आखिर में जीत हासिल कर ही ली। ओके स्टूडेंट्स, तो ये था हमारा अभ्यास पाठ पांच का, जिसका नाम क्या था? दोस्त की पोशाक। तो हमने पाठ भी बहुत अच्छे से पढ़ा, हमने पूरे अभ्यास किया और हमने नसरुद्दीन का निशाना किस्सा भी सुन लिया। ओके स्टूडेंट्स, तो ये पूरे अभ्यास का जो एक्सप्लेनेशन है वो आपको मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट पर मिल जाएगा। गूगल करिए, हमारी वेबसाइट डालिए www.magnetbrains.com, ये पेज ओपन होगा स्टूडेंट्स। यहाँ पे सारी क्लासेस दी गई हैं, आप class 4 पे क्लिक करिए, यहाँ पे class 4 के सारे सब्जेक्ट ओपन हो जाएंगे, राइट। इसमें हिंदी पे जाइए, क्लिक करिए, यहाँ पे आपको सारे चैप्टर्स स्टार्टिंग फ्रॉम chapter 1 सब मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो ये सब कुछ मिलता है Magnet Brains पर। यहाँ पर और क्या-क्या मिलता है स्टूडेंट्स? यहाँ पर किंडरगार्टन से क्लास 12 तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है। ओके, तो ये था आपका पार्ट 5, उसका अभ्यास। ठीक है, अगले बार हम मिलेंगे नए पार्ट के साथ। Till then bye bye, take care.